हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पत्र लेखन, यानी पत्र कैसे लिखा जाता है। बच्चों, आजकल कंप्यूटर, इंटरनेट और मोबाइल का ज़माना होने के कारण पत्रों का प्रयोग बहुत कम हो गया है, लेकिन आज भी पत्र बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरों तक अपनी बात पहुंचाने का सबसे अच्छा माध्यम पत्र है। पत्र लेखन एक कला है। पत्र लिखते समय ध्यान देने योग्य कुछ बातें इस प्रकार हैं, जिसे पत्र की भाषा सरल एवं स्पष्ट होनी चाहिए। पत्र अधिक लंबा नहीं होना चाहिए। पत्र की लिखावट साफ और सुंदर होनी चाहिए और पत्र में लिखी विषय वस्तु स्पष्ट होनी चाहिए। आइए जानें पत्र के प्रकार। पहला है औपचारिक पत्र या बाहरी पत्र। जो पत्र प्रधानाचार्य, संपादक, सरकारी कार्यालयों आदि को लिखे जाते हैं वे औपचारिक पत्र कहलाते हैं। दूसरे तरह के पत्र होते हैं अनौपचारिक पत्र या घरेलू पत्र। जो पत्र मित्रों, सगे संबंधियों, रिश्तेदारों आदि को लिखे जाते हैं वे अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं। औपचारिक पत्र लिखने का तरीका देखते हैं। पहले लिखना होता है पत्र भेजने वाले का पता, फिर दिनांक, पत्र पाने वाले का पता, फिर विषय लिखना होता है, फिर संबोधन करना होता है किसको आप पत्र लिख रहे हैं, फिर विषय विस्तार यानी कि जो भी आपने लिखना है वो लिखना होता है। उसके बाद समापन करना चाहिए और उसके बाद पत्र भेजने वाले का नाम यानी किसने पत्र भेजा है उसका नाम लिखेंगे। और औपचारिक पत्र लिखने का तरीका देखते हैं। इसमें पहले लिखते हैं पत्र भेजने वाले का पता, दिनांक, संबोधन, संदेश, कुशल मंगल, विषय विस्तार यानी जो आपने लिखना है वो लिखेंगे, फिर समापन करेंगे, संबंध लिखने वाले का भेजने वाले से यानी आपका क्या रिलेशन है, क ख ग यानी अपना नाम लिखेंगे। आइए औपचारिक पत्र के कुछ उदाहरण देखें। पहला उदाहरण है प्रधानाचार्य को अवकाश के लिए पत्र। परीक्षा भवन दिल्ली एड्रेस लिखेंगे, उसके बाद दिनांक डालेंगे 5 जनवरी 2023। सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, केंद्रीय विद्यालय दिल्ली, यानी अपने विद्यालय का नाम लिखेंगे। फिर विषय लिखेंगे तीन दिन के अवकाश के लिए पत्र। उसके बाद लिखेंगे महोदय, निवेदन यह है कि मैं कक्षा तीन और का छात्र हूँ, मुझे कल रात से तेज़ बुखार है। डॉक्टर ने मुझे तीन दिन तक दवाई लेकर आराम करने की सलाह दी है, इसलिए मैं 5 जनवरी 2023 से 7 जनवरी 2023 तक विद्यालय नहीं आ सकूंगा। कृपया आप मुझे तीन दिन का अवकाश देने की कृपा करें। धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी छात्र क ख ग में आप अपना नाम लिखेंगे, आशीष, आशा, जो भी नाम है।
अगला विषय है अनुपस्थिति दंड माफ करवाने हेतु प्रार्थना पत्र। परीक्षा भवन दिल्ली, यानी एड्रेस लिखेंगे 15 जनवरी 2023, दिनांक डालेंगे। सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, उसके बाद अपने स्कूल का नाम लिखेंगे, डीएवी विद्यालय मेरठ। विषय लिखेंगे अनुपस्थिति दंड माफ करवाने हेतु प्रार्थना पत्र। संबोधन लिखेंगे, यानी महोदय, सविनय निवेदन है कि कल प्रातः मूसलाधार वर्षा होने के कारण मैं समय पर विद्यालय ना आ सका था, इस कारण मुझ पर अनुपस्थिति दंड लगा दिया गया है। अतः श्रीमान जी से प्रार्थना है कि मुझ पर लगा अनुपस्थिति दंड माफ करने की कृपा करें। इसके लिए मैं आपका आभारी रहूंगा। धन्यवाद। आपका आगे करे छात्र क ख ग, अपना नाम लिखेंगे। अब जानेंगे अनौपचारिक पत्र के कुछ उदाहरण, जिसका पहला उदाहरण है जन्मदिन पर आने के लिए मित्र को निमंत्रण पत्र। एम बयासी कमला नगर नई दिल्ली, यानी एड्रेस लिखेंगे पहले, फिर दिनांक डालेंगे 20 अगस्त 2023। प्रिय मित्र विशाल, यानी अपने मित्र का नाम। नमस्ते, मैं कुशल हूँ, आशा है कि तुम भी ठीक होंगे। इस महीने की 28 तारीख को शाम 6 बजे मेरे जन्मदिन के अवसर पर मेरे मम्मी पापा ने गीत संगीत, खेल कूद व खान पान का प्रबंध किया है। उस दिन तुम्हें ज़रूर आना है। सभी मित्र आ रहे हैं, हम सब मिलकर खूब मस्ती करेंगे। अंकल आंटी को मेरा प्रणाम कहना, रचना को प्यार देना, तुम्हारा अभिन्न मित्र, उसके बाद अपना नाम लिखेंगे। अगला विषय है हमारा कक्षा में प्रथम आने पर, उत्तीर्ण होने पर अपने मित्र को निमंत्रण पत्र। 605 बटा ए धौला कुआं नई दिल्ली, यानी अपना एड्रेस लिखेंगे, पता डालेंगे अपना, उसके बाद दिनांक लिखेंगे 2 अप्रैल 2023। प्रिय मित्र, सप्रेम नमस्कार। तुम्हें यह जानकर बड़ी प्रसन्नता होगी कि मैं कक्षा में प्रथम स्थान पर उत्तीर्ण हुआ हूँ। इस बात की खुशी में मेरे सभी सगे संबंधी और मित्रजन मुझसे मिठाई खाना चाहते हैं। इस बात को ध्यान में रखकर हमने दिनांक 8 अप्रैल को अपने घर पर जलपान का एक छोटा सा आयोजन किया है। तुम भी उसमें सादर आमंत्रित हो। आशा है इस अवसर पर पधार कर तुम उत्सव की शोभा बढ़ाओगे। तुम्हारा अभिन्न मित्र, अपना नाम लिखेंगे फिर। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों आप जान गए होंगे औपचारिक और अनौपचारिक पत्र कौन से होते हैं और उन्हें कैसे लिखना होता है। अब आप भी इसका अभ्यास करें, स्वयं कीजिए।